हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 27 सितंबर 2022 और आज के 13 इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहली अपडेट के साथ। तो ये रही पहली अपडेट। हिमाचल में पिछले कल की बात करें तो 1660 पर्सन यहाँ पर टेस्टेड हुए हैं और उनमें से 15 की रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई है, 38 रिकवर हुए हैं यानी कि ठीक हुए हैं, एक पेशेंट जो है एडमिट हुए हैं, दो पेशेंट डिस्चार्ज हुए हैं। टोटल एक्टिव केसेस की बात करें तो 180 एक्टिव केसेस अभी जो हैं बचे हुए हैं पूरे हिमाचल में। तो ये दोस्तों कोविड की अपडेट है, कल शाम का स्टेटस है 5 बजे का। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, बिजली बंद रहेगी। तो यहाँ पे बिजली बंद रहेगी दोस्तों। तो ये पंचरुखी कांगड़ा बिजली के मरम्मत कार्य के लिए मंगलवार को दियोगरा और पट्टी समेत कई इलाकों में बिजली बंद रहेगी। उपमंडल पंचरुखी के सहायक अभियंता कुलदीप भाटिया ने कहा कि मरम्मत कार्य के चलते मंगलवार को पट्टी, दियोगरा, बालू, गदियाड़ा और ये सभी जो हैं यहाँ पे जितनी भी जगह बताए हुए हैं यहाँ पर आसपास के इलाकों में सुबह 9 बजे से कार्य समाप्ति तक बिजली बंद रहेगी। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, 25 सितंबर को बारिश के कारण रद्द की गई सेना भर्ती की आज होगी दौड़। तो कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर के मैदान में सेना की अग्निवीर भर्ती में 15वें दिन तकनीकी और ट्रेडमैन के लिए जिला कांगड़ा और चंबा जिला के कुल 1616 अभ्यर्थियों का पंजीकरण हुआ था। इनमें से 905 उम्मीदवारों ने दौड़ में भाग लिया। इनमें से मात्र एक सौ उनतीस युवा ही दौड़ पास कर सके थे। सेना भर्ती कार्यालय पालमपुर के निदेशक कर्नल राजीव रंजन ने कहा कि 25 सितंबर को शारीरिक परीक्षण में पास करने वाले 122 उम्मीदवार उम्मीदवारों का जो है चिकित्सा परीक्षण मंगलवार को निर्धारित किया गया है, जबकि 25 सितंबर को भारी बारिश के कारण रद्द किए गए दौड़ के एक हज़ार छः सौ तैंतीस युवाओं को भी मंगलवार को ही बुलाया गया है। सभी उम्मीदवारों को प्रवेश करने के लिए टोकन नंबर जारी किया गया है और सभी उम्मीदवारों से अनुरोध किया है कि वह अपना प्रवेश पत्र अवश्य लाएं, जिस पर टोकन नंबर और तिथि निर्धारित की गई है। बिना टोकन नंबर के गेट में प्रवेश प्रतिबंधित रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, CUET PG के स्कोर का सामान्यीकरण नहीं, परिणाम घोषित। दोस्तों CUET PG का पिछले कल जो है रिजल्ट घोषित हो चुका है। यूजीसी प्रमुख बोले मूल अंकों के आधार पर रैंक सूची तैयार करेंगे विश्वविद्यालय। तो राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी ने विश्वविद्यालय संयुक्त प्रवेश परीक्षा पीजी के नतीजे सोमवार को घोषित कर दिए हैं। एनटीए ने विषयवार टॉपर की घोषणा की है। वहीं विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी के चेयरमैन ने बताया कि यूजी के विपरीत CUET PG में स्कोर का सामान्यीकरण यानी कि नॉर्मलाइजेशन नहीं किया गया है। कुमार ने बताया कि विश्वविद्यालय मूल अंकों के आधार पर रैंक सूची तैयार करेंगे, न कि एनटीए स्कोर के आधार पर। इस फैसले के पीछे उन्होंने तर्क दिया कि पीजी परीक्षा अधिकांश विषयों के लिए एक बार में आयोजित हुई है और जबकि यूजी परीक्षाएं कई चरणों में अलग-अलग आयोजित हुई थीं, इसलिए समान अवसर मुहैया कराने के लिए सामान्यीकरण की प्रक्रिया अपनाई गई थी।
तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। शक्तिपीठों में गूंजे मां के जयकारे, इक्यावन हजार भक्तों ने टेका माथा। पहले शारदीय नवरात्र पर मंदिरों में उमड़ी भीड़, मंदिर प्रशासन ने श्रद्धालुओं के लिए किए हैं पुख्ता प्रबंध। तो शारदीय नवरात्रों के पहले दिन सोमवार को कांगड़ा के तीन प्रमुख शक्तिपीठों ज्वालामुखी, ब्रजेश्वरी धाम और चामुंडा नंदिकेश्वर धाम में जो है छब्बीस हजार श्रद्धालुओं ने शीश नवाया। शक्तिपीठ ज्वालामुखी मंदिर के कपाट श्रद्धालुओं के लिए सुबह पाँच बजे ही खुल गए थे। तीनों शक्तिपीठों में दिन भर मां के जयकारे लगते रहे। ज्वालामुखी मंदिर में बारह हज़ार, कांगड़ा में छः हज़ार, चामुंडा नंदिकेश्वर में आठ हज़ार श्रद्धालुओं ने हाजिरी भरी। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। कांग्रेस प्रत्याशियों की पहली सूची आज हो सकती है जारी। राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी की अध्यक्षता में सुबह दस साढ़े दस बजे जो है होगी केंद्रीय चुनाव कमेटी की बैठक। बिलासपुर सदर से टिकट ना मिला तो घुमारवीं से आज़ाद चुनाव लड़ेंगे बम्बर। और 40 विधानसभा क्षेत्रों के लिए लगभग बन चुकी है आम सहमति, 28 सीटों पर फंसा है पेंच। ओवर में आयोजित बैठक में कांग्रेस के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने की घोषणा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। टेस्ट में अच्छे अंक लेने वाले अफसरों की लगेगी चुनाव में ड्यूटी। निर्वाचन आयोग आज से तीस दिन तक करेगा देगा प्रशिक्षण, उसके बाद लिया जाएगा टेस्ट। पहली बार व्यवस्था की व्यवस्था जिलों में से सौ चुनाव अफसरों को दिया जाएगा प्रशिक्षण। दिल्ली से निर्वाचन आयोग ने प्रशिक्षण देने के लिए हिमाचल भेजे दस मास्टर ट्रेनर। तो हिमाचल में चुनाव प्रशिक्षण के बाद होने वाले टेस्ट में अच्छे अंक लेने वाले अधिकारियों को ही चुनाव में ड्यूटी लगेगी। निर्वाचन आयोग सत्ताईस से तीस तक धर्मशाला में प्रशिक्षण देना देगा। उसके बाद एक माह बाद टेस्ट लिया जाएगा। जो चुनाव अधिकारी पास होंगे उन्हें आयोग प्रमाण पत्र देगा। और निर्वाचन आयोग ने प्रशिक्षण देने के लिए दस मास्टर ट्रेनर भी हिमाचल भेजे हैं। ये पहली बार ऐसी व्यवस्था की है। सभी जिलों से करीब सौ चुनाव अधिकारियों को चुनाव कराने संबंधित प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इससे पहले चुनाव अधिकारियों को शिमला में पहले चरण का यह प्रशिक्षण दिया जा चुका है। दूसरे चरण का प्रशिक्षण धर्मशाला में दिया जाएगा। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। हवाई सेवाओं के शुरू होने से पर्यटन कारोबार पकड़ेगा रफ्तार। कारोबारी बोले व्यापक प्रचार प्रसार करें, मनमानी पर लगे रोक। तो दिल्ली से शिमला के जुब्बड़हट्टी हवाई अड्डे के लिए अलायंस एयर के नए ए टी आर बयालीस छः सौ विमान की उड़ानें शुरू होने से शिमला में पर्यटन कारोबार की रफ्तार पकड़ने की उम्मीद है। शिमला के पर्यटन कारोबारियों का कहना है कि पर्यटन को लाभ तभी मिलेगा जब नियमित उड़ान होगी। फरवरी 2020 के बाद से शिमला के लिए हवाई सेवा पूरी तरह बंद की थी। इससे पहले भी नियमित उड़ानें नहीं होती थी। पर्यटन कारोबारियों का कहना है कि अगर दिल्ली और शिमला के बीच नियमित उड़ानें होती हैं तो आगामी टूरिस्ट सीजन में सैलानियों की आवाजाही बढ़ेगी। एक फ्लाइट नाकाफ़ी, संख्या बढ़ना ज़रूरी, तो ये यहाँ पे कहा गया है। गुजरात और बंगाल से भी करेंगे कनेक्ट।
नियमित उड़ानें हो तभी मिलेगा फ़ायदा, विमानन कंपनियों की मनमानी पर अंकुश जरूरी। तो ये सब यहाँ पे कहा जा रहा है। नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही, नौकरी से निकालने के फरमान पर जांच शुरू। आईजीएमसी के दो अनुबंध कर्मियों से जुड़ा है मामला, दोनों को मिलेगा पक्ष रहने का मौका। अधिकारियों के फैसले का कर्मियों ने जताया था विरोध। नेक्स्ट अपडेट ये रही, शहर में नवरात्र शुरू होते ही चमकने लगा सराफा सर्राफा बाजार। आभूषणों के एकाएक बड़ी एडवांस बुकिंग, आकर्षक ऑफर निकाले। इस बार श्राद्ध में हुई है बुकिंग सूद। सोना इक्यावन हज़ार प्रति दस ग्राम, चांदी उनसठ हज़ार प्रति किलो। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कम है सोने की कीमतें। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही, नकल करते पकड़े अभ्यर्थी और उसकी पत्नी के मोबाइल की होगी फोरेंसिक जांच। तो लाइनमैन की परीक्षा में पकड़े गए अभ्यर्थी और उसकी पत्नी के मोबाइल जांच की एफ एस एल लैब भेजे जाएंगे, मंडी भेजे जाएंगे। हालांकि प्रारंभिक जांच में सामने आया कि अभ्यर्थी की पत्नी ने प्रश्न पत्र के फोटो को किसी को फॉरवर्ड नहीं किया है। पत्नी ने सिर्फ प्रश्नों के जवाब पति को व्हाट्सएप पर भेजे थे। वही आरोपी दंपति दंपति को जमानत मिल गई है। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, ये आप इधर देख सकते हो, ये पूरी यहाँ पे न्यूज़ है। ओके चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, बारिश बर्फबारी का दौर थमा, 114 सड़कें 75 ट्रांसफार्मर अभी भी ठप। बीते सामान्य सप्ताह सामान्य से बानवे फीसदी अधिक बरसे बादल। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, पुलिस सब इंस्पेक्टर समेत विभिन्न श्रेणियों के एक हज़ार छः सौ सैंतालीस पदों पर होगी भर्ती। जेबीटी शिक्षकों के चार सौ सतासठ और पथ परिवहन निगम में चालकों के भरे जाएंगे तीन सौ साठ पद। दोस्तों इसके लिए मैंने स्पेशल वीडियो बनाई हुई है पिछले कल, तो वो आप देख लेना, वहाँ पे पूरा डिटेल में बताया हुआ है। और अभ्यर्थी कर्मचारी चयन आयोग में तीस सितंबर से कर सकते हैं आवेदन। तो एक सौ बीस रुपये इसके लिए फ़ीस होगी रिजर्व कैटेगरी के लिए, बाकियों के लिए तीन सौ साठ, जनरल वालों के लिए। फीमेल ये फ्री में भर सकती हैं, उनके फीमेल कैंडिडेट जो हैं वो उसको फ्री में भर सकती हैं। टोटल सेवेंटी नाइन इसमें विभाग रहेंगे, अलग-अलग पोस्ट कोड रहेंगे और एक हज़ार छः सौ सैंतालीस ये टोटल वैकेंसीज रहने वाली हैं। बाकी डिटेल में आप मेरा दूसरा वीडियो देख लीजिएगा। ओके, बाकी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.